हेलो फ्रेंड, मैं Rakesh Roshan learn tech to tech channel से, और ये मेरा NumPy का नेक्स्ट वीडियो है जिसमें आज हम लोग देखेंगे Filter in Array. मतलब अगर आपके पास एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एरे है और उसमें से कुछ एलिमेंट्स को निकाल के आप नया एरे बनाना चाहते हैं तो कैसे आप बनाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जस्ट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल है जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एरे को फिल्टर करने का मतलब क्या है। तो यहां पर क्लियरली मेंशन है कि creating a new array by getting elements out of an existing array is called filtering. अगर कोई ऑलरेडी आपके पास एरे है और उसमें से कुछ एलिमेंट्स को निकाल के आप नया एरे बनाना चाहते हैं तो उसे हम यहां पर फिल्टरिंग कहते हैं। जैसे कि सपोज that आपके पास एक एरे है, उसमें बहुत सारे नंबर है और आप चाहते हैं कि उसमें से उन नंबर्स को हम निकाल लें जो कि थ्री के मल्टीपल में है और उसको लेके एक नया एरे बनाएं। तो इस तरह के काम को हम फिल्टरिंग कहते हैं। तो चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक एरे क्रिएट कर लेते हैं। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं A one equal to N P dot array और यहां पर मैं नॉर्मल एक एरे बना लेता हूं forty one, forty two, forty three, forty five, sixty seven, eighty nine, ninety, ठीक है। तो ये कुछ हमने एलिमेंट्स ले लिए हैं। तो ये मेरा एरे क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अगर आप जो है फ्रेश तरीके से जुपिटर को ओपन कर रहे हैं तो आप जो है NumPy को इंपोर्ट जरूर कर लीजिएगा। अगर आप NumPy को इंपोर्ट नहीं करेंगे तो यहाँ पर एरर आएगा, ठीक है। तो आप लोग इंपोर्ट जरूर कर लें। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करते हैं कि एक लिस्ट बनाते हैं एल वन, ठीक है, कैपिटल एल वन। और यहाँ पर बॉक्स ब्रैकेट में हम क्या करते हैं, कुछ बुलियन वैल्यूज लिख लेते हैं, जैसे ट्रू, उसके बाद फॉल्स, उसके बाद ट्रू, उसके बाद यहाँ पर लिख लेते हैं फॉल्स। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर लिख लिया, बल्कि और मैं लिख लेता हूँ ट्रू, उसके बाद ट्रू। तो यहाँ पर कितने एलिमेंट है, सेवन एलिमेंट्स है। तो यहाँ पर मैंने सिक्स टाइम्स लिखा, अब एक बार और लिख लेता हूँ फॉल्स। तो यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बना लिया। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप बुलियन इंडेक्स के थ्रू एरे को फिल्टर करेंगे, ठीक है। तो ये सारे बुलियन वैल्यूज हैं, तो इससे आप इस एरे को कैसे फिल्टर करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सपोज that आपने न्यू एरे का नाम दे दिया एन ए वन और यहाँ पर आप लिख रहे हैं ए वन और यहाँ पर बॉक्स ब्रैकेट में आप लिख रहे हैं एल वन, तो ये क्या करेगा चलिए देखते हैं। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर एन ए वन को प्रिंट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं इसे प्रिंट कर देता हूँ। अब जैसे ही मैंने रन किया तो आप देख सकते हैं क्या आ रहा है, 41, 43, 67, 89। इसका मतलब केवल एरे में से वही एलिमेंट दिख रहे हैं जिस पोजीशन में ट्रू है, जिस पोजीशन में फॉल्स है वो एलिमेंट नहीं आ रहा है। जैसे पहला जो है ट्रू है तो यहाँ पर 41 दिख रहा है, दूसरा फॉल्स है इसलिए 42 नहीं आ रहा है, ठीक है। उसके बाद तीसरा ट्रू है इसलिए 43 यहाँ पर आ रहा है। उसके बाद चौथा भी आपका फॉल्स है तो इसलिए 45 नहीं आ रहा है, अगर आप यहाँ पर देखें तो 45 नहीं है। उसके बाद जो है ट्रू और ट्रू दो बार आ रहा है इसलिए 67 और 89 आप देख सकते हैं यहाँ पर आउटपुट में आ रहा है। और लास्ट आपका फॉल्स है इसलिए यहाँ पर 90 आपका डिस्प्ले नहीं हो रहा है। इसका मतलब यहाँ पर क्या किया इसने, आपके बुलियन वैल्यूज को लेके फिल्टर कर दिया एरे में, जहां पर उसे ट्रू मिला वो एलिमेंट वो दिखा रहा है और जहां पर फॉल्स मिल रहा है वो एलिमेंट नहीं दिखा रहा है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने एरे को फिल्टर कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं कि ये जो मेरा ए वन है, इस ए वन एरे में से उन एलिमेंट्स को हम शो करेंगे जो थ्री के मल्टीपल में है, मतलब जो थ्री से डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। या तो आप थ्री के मल्टीपल में है बोले या फिर थ्री से जो डिवाइड हो रहे हैं। तो चलिए उसके लिए जो है मैं यहाँ पर एक छोटा सा प्रोग्राम लिखता हूं, ठीक है। उसके बाद मैं इसका शॉर्टकट तरीका भी आपको बताऊंगा। जैसे यहाँ पर मैंने मल्टीप्लाई थ्री लिख लिया, ठीक है, मल्टीपल ऑफ थ्री है तो इसलिए मैंने एम यू एल थ्री लिख लिया और मैंने एक एम्प्टी लिस्ट बना लिया। अब मैं लिखता हूं फोर, उसके बाद मैं लिख रहा हूं एलिमेंट इन कहां पर ए वन, तो मैंने ए वन के एलिमेंट्स को यहां से एक एक करके निकाल लिया। अब मैं इफ कंडीशन से चेक करूंगा कि जो एलिमेंट है उसको अगर हम थ्री के साथ मॉड्यूलस करते हैं और अगर उसका इक्वल टू जीरो आता है, इसका मतलब अगर वो थ्री से डिवाइड हो जाता है तो हम क्या करेंगे, M U L three dot append, तो हम क्या करेंगे उस नंबर को एम यू एल थ्री जो हमारा एक एम्प्टी लिस्ट है उसमें अपेंड कर देंगे, ठीक है। तो अपेंड करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर ट्रू लिख देंगे, ठीक है, तो ट्रू आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे एल्स, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा M U L three dot append और यहाँ पर मैं लिख दूंगा फॉल्स। तो क्या होगा कि अगर कोई नंबर थ्री के मल्टीपल में होगा तो ट्रू आएगा और अगर थ्री के मल्टीपल में नहीं होगा तो फॉल्स आएगा। और फाइनली जो है फिल्टर करने का तरीका आपको मालूम ही है, N A one equal to A one और यहाँ पर बॉक्स ब्रैकेट में आ जाएगा एम यू एल थ्री। तो इसका मतलब यह है कि एम यू एल थ्री में जहां जहां पर ट्रू होगा, ठीक है, वो एलिमेंट जो है थ्री के मल्टीपल में होगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, यहां पर प्रिंट करता हूं किसको, एम यू एल थ्री को भी प्रिंट करता हूं और यहां पर मैं प्रिंट करता हूं एन ए वन को भी, एन ए वन को भी, और उसके बाद मैं इसे रन करूंगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं false true false true false false true, मतलब यहां पर तीन एलिमेंट ऐसे हैं जो थ्री के मल्टीपल में हैं और वो दिख भी रहे हैं 42, 45 और 90। अगर ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर और कोई एलिमेंट नहीं है जो कि थ्री के मल्टीपल में है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या इस काम को करने के लिए मुझे इतना लंबा कोड लिखना पड़ेगा? नहीं, आपको बिल्कुल नहीं लिखना पड़ेगा। अब इसका मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता रहा हूं। तो एक्चुअल में फिल्टर ऐसे ही किया जाता है। तो इतना लंबा प्रोग्राम लिखने के बजाय आप सिंपली लिखिए M U L three equal to bracket में A one modulus three equal to equal to zero. इसका मतलब जो कंडीशन आप देना चाहते हैं वो आप एम यू एल थ्री में लिख लें, ठीक है। तो एम यू एल थ्री में ये कंडीशन चला गया कि जो आपका एरे है उसके हर एक एलिमेंट को थ्री से डिवाइड किया जाएगा और इक्वल टू जीरो आता है, मतलब अगर वो थ्री से डिवाइड हो रहा है तो वहां पर ट्रू आ जाएगा ऑटोमेटिकली एम यू एल थ्री में। मतलब जो आपने इतना लंबा कोड लिखा था फॉर लूप से लेके यहां तक, वो काम केवल एक लाइन में आपका हो गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो तीन लाइन हमने लिखे हैं इन्हीं तीन लाइन को कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब इसे हम रन करेंगे तो आप देख सकते हैं सेम रिजल्ट आ रहा है। तो ऊपर हमने इसके लिए कितना बड़ा प्रोग्राम लिखा था, जबकि नीचे हमने उस पूरे प्रोग्राम को रिप्लेस करके केवल एक लाइन में लिख दिया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एरे को फिल्टर कर सकते हैं। तो यही मैं आपको बताना चाहता था। आई होप कि अब आपको क्लियर हो गया होगा कि किसी भी एरे से हम एलिमेंट्स को फिल्टर कैसे कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल है जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you and good bye.